तो जैसा कि आपका जो लेंगुज वाला पॉर्ट्शन है लगातार हम क्लास पड़ी रहे हैं आपके हमने पिछली क्लास में क्या पड़ाता बच्चों अव्य क्या होते हैं मैंने आपको बताया था और इंग्लिश में जो अव्य होते हैं मैंने आपको लखाई थी इंग्लिश में क्या होता है अब को पहले प्तायाता है की जैसे क्रिया विशेश्षण हो गया समुछे बौत को गया समंध्य बौतक हो गया विस्मियादि हो क्यों तो यह जो टाइब होते हैं वह अब्यके अंदर आते हैं हिंदी में लेकिन अंग्र करिया विशेषण 253 उत परवश दूसरा कया पढ़ाता से लग तो तक मतलब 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 इंटरेक्शन किक सबसे पहले ताइप क्रिया विशेश्टा क्रिया की विशेश्ता कbook कि क्रिया हों allah कि वर्भason प्लभ Music विश्था प्रकार का चरुप्र कान से पर आप मेरे साथ अंगर आपको याद तो बहुत अच्छी आता साथ साथ चीजों को रिवाइस करते हो चलो तो सबसे पहले था रीती वाचक क्रिया विशेश्ड ठीक है रीती वाचक क्रिया विशेश्ड का मतलब होता है एड़वर ओफ मैनर ठीक है दूसरा होता है आपका काल वाचक क्रिया विशेश्ड मतलब तो आज हम क्या पढ़ेंगे आज जो आपके अवे के बागी के तीन टाइब रह गए थे समुच्ची वो दक संबंद वो तक और चौथा के बताए तो तो हम बागी के जो तीन रह गए तो उनको पढ़ेंगे और कि इंकलिश में इनको क्या बोलते है कि ईक्डिफिनेशन सोति है और अगर थाइप हो गया था नेक्स्ट अगला प्रकार था हमारा तो समंद वो तक जिसको हम अंगरेजी में क्या बोलते हैं इसको रेस कर देते हैं संबंद बोधक संबंद बोधक जिसको क्या बोलते है बच्छो प्री पोजीशन प्री पोजीशन संबंद बोधक क्या होता है क्या इसकी definition होती ही बाइस संबंद संबंद प्री का मतलब पहले पोजीशन का मतलब इस्तिति अब संबंद आशे जो संगया या सरवनाम ऐसे सब्दों के बाद लग कर, बाद में लगकर क्या वताते है उन बाक्यों का संब्द्ध Holiday जो सब्द नुनंके बाद में लगकर बाके की जो बाकी का सिंटेंस उससे relation बताते हैं मतलब संब्दll नाँ एसे औंग्रेजी in 2022 में प्रिपोजीशन इसली बोला जाता है na क्योंकि यह capability पहले लगते जिसे मैंने बोला आपसे की कोई एक rozp लिख लिग लिया याप पेड के नीचे गाय है तो आप ने ह्याट पेड क्या है संग्या पेड़ कया कर रहा है उस अजी द रख लाए है जैसी इ finds यहां पर लिख लो ठीक है मैंने लिखा पेड पेड के नीचे गाए है पिक है अब यहाँ पेड़ गया है संग्या क्य अगर हहां से हटा दोगे तो क्या रिखागा पेड़ नीचे गा यह थोड़ा औक रगाएंगे ना और लगेगा लेकिन जैसे ही हम के लगाएंगे तो क्या हो जागा एक ही है शबद हो गया संग्या कुछ भी हो सकता है भागी का इह है तो इसको क्या करना जोड़ने का काम कर गma कर रहा है और कहां लगा है शंग्या याॉसर्वनाम के बाद में लगा हुआ है ऐसी मैंने एक online इसमें एक्जाम्बल लेग लिया कि इसको लिख देते हैं the cow the cow the cow नहीं होगा there is a cow under the tree चीक है तो अब यहां पर देखो यहां लिखा there is a cow under the tree अब ट्री कहा है लेकिन प्री पोजीशन कौन सी होगे यही तो आएगा under the tree यह प्री पोजीशन आपकी क्योंकि अगर हम अटा दिंगे अंडर ट्री लिख दिंगे तो क्या होगा sentence incomplete तो माना जाएगा ना लेकिन complete कौन कर रहा है मतलब जोड कौन रहा है ठीक है तो यह क्या हो जाएगा आपका प्री पोजीशन क्या हो रहा है यहाँ प्री का मतलब पहले संग्या फिर सर्वनाम से पहले जोड रहा है इसलिए क्या हो जाएगा प्री पोजीशन चलो रेफिनेशन लिख लो किस तर ऐसे लिखना है ऐसे सब्द जो संग्या या सर्वनाम सब्दो के बाद जुड़कर अन्य सब्दो से पाक्य के अन्य सब्दो से संबंद बताते हैं क्या कहलाते हैं वो संबंद बोदक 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 कहलाते हैं एकहन के परीपोजीजन या किसे सब्दो से एकहन के परीपोजीन वोले से लिए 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 सब्सक्राइब एक प्रोनाउन नाउन और प्रोनाउन मतलब क्या होगा? नाउन और प्रोनाउन से पहले जुड़ेंगे और क्या बताएंगे? तो शो इट से रिलेशन इलेशन विद सम अदर वर्स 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 से रिलेशन वर्स ठीक है? सेम यही है बस क्या है? अब प्रोनाउन के पहले ठीक है? वी फोर तो जो noun and pronoun के पहरे लगेंगे और क्या बताएंगे जो बागी के अन्य शब्द है उनसे क्या बताएंगे बागे में relation बताएंगे तो क्या हो जाएंगे वो preposition कहलाएंगे सही अब मान लो हमने लिख दिया यहां हम रात में मिले अगर यहां से मैं मे को हटा दूं तो क्या होगा यह बाके और वो जाएगा और इनको फिर जोड़ेगा कौन क्योंकि तीन क्या है अलग-अलग सब्द हैंना जैसी हमने यहां लिख दिया हमें तो यह एक हो गया एक यह हो गया दोनों को क्या कर रहे जोड रहा है तो क्या हो गया में सही तो यह क्या होगा आपका प्री पोजिशन ऐसे ही अगर इसको English में लिखोंगे क्या वी मैं एट इट नाइट ठीक है अब यहां क्या है नाइट रात का मतलब संग्या इतो होता है संग्या के क्या लगा है, बिल्कुल पहले और क्या कर रहा है, जोड रहा है n, बाके के एक सब्द को, मतलब संग्याय या सर्वनाम को किससे जोड रहा है, बाकी के पोर्ट सन्शन से बाके के, ठीक है दूसर एक्जाम्पल लेकpex लो मैंने बोला, किताब मेज पर रखी है ठीक है अगर मैं यहां से पर हटा दूँ ठीक है किताब मेज रखी है तो कोई बाक्य बन रहा है नहीं बन रहा है ना और मेज गया है संग्या संग्या के ठीक बात में लग रहा है ना ठीक है अब इसको English में convert करके लिखो तो लिखोगे दा गुक इस ओन दा टेबल या ओन टेबल भी लिख सकते हैं ठीक है तो अब यह बताओ टेबल कहाँ लाश्ट में मतलब नाउन कहाँ होगे लाश्ट में और उससे ठीक पहले लगाए न तो क्या होगे प्री पोजिशन और संगय सर्वनाम को बाग के अधर सिंटेंस से भी जोड़ा है तो प्री प्रोजिशन हो जाएगा ओन ठीक है अगला तो मैंने आपको पहला एक्जांबल दो बताई दिया था पेट के नीचे गाया बैटी दोनों में डिफ्रेंस भी बता दिया था एक एक्जांबल और लिख लो मैंने लिख दिया है ग्यान के बिना जीवन वेकार है ठीक है यहां से अगर के भी ना यह के ही आटादो बस ठीक है तो क्या होगा बाग्छे को कौन जोडेगा बेखो संग्या तो है में मारे पास ग्यान इसके बाद मैं क्या लगाए यह लगा है ना के यह के भी ना तो यह क्या हो जाएगा बाग्छे के other words हैं जो भी तीन-चार वर्ड है इनको क्या कर रहा है जोड़ा है संग्या के साथ में तो क्या है यह संबंद बोजा का अब इसको एंगलिस में लिखोगे तो क्या लिखोगे लाइफ बिदाउट नॉलेज इस उसलेस ठीक है इसको अब देखो ग्यान कहां पहुंचकी अनॉलेज यहां और ठीक इससे पहले के लगाए विदाउट तो यह क्या होगे आपका संबंदों मतलब preposition संग्या से पहले लगा है अब आप Amawn भी तो संग्या है ठीक है संग्या है लेकिन आप देख मुश्लडिबाक्य में क्या है पहले क्या है बाद भी संग्या दिये, और उससे पहले preposition लगा है मदलब definition में चैक्तित. हुआ है जो संग्या से पहले जुड़ते हो तो वह होंगे प्री पोजिशन और अंगर हिंदी वाले बच्चों को क्या रहा रखना है जो संग्या या फिर सर्वनाम के बाद में जुड़ते हैं ठीक है अच्छा एक सिंटेंस और ले लो तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जागा यह हमने जादा तर संग्या के एक्जाम्पल लिये थे एका सर्वनाम का भी ले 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 थे एक्जाम्पल मैंने बोला उसके साथ बच्चे भी आए है अब यह बताओ यहां पर जो यह है ना उस यह क्या है सर्वनाम ठीक है और इसके ठीक बात क्या लगा है के यह क्या कर रहा है बाग के के जो अन्ने सब्द हैं उनको क्या कर रहा है सर्वनाम के साथ जोड रहा है अगर इसको इंग्लिस में लिखोगे तो क्या लिखोगे विद लॉपड़िये हैं तो अब क्या हो गया है? यहां पर क्या हो गया हम कहां बहुंच गया ? उसके साहत मतलब हम कहां लाश्ट में और उससे पहले क्या लगाए ? प्रॉफिजे प। उसमजिंगे तो यह क्या कर रहा है? हिम को बाके के मतलब sentence के अधर जितने भी वर्ड उनके साथ के कर रहा है जोड रहा है तो वो क्या हो जाएगा आपका प्रिपोजिशन ठीक है न अब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि संग्या या सर्वनाम के बाद में जुड़कर जो बाके के अन सब्दों से संब बताएंगे वो क्या होंगे प्रिपोजिशन तो यहां पर आपका प्रिपोजिशन जो है समाप्त होता है अगला जो प्रकार था उस पर चलते हैं अब क्या होगा इसमें के बाद के संबंद बोधक के बाद समुच्चे बोधक समुच्चे बोधक क्या होता है क्या उसकी परिवासा होती है यह भी देख लेते हैं ठीक है तो लिख लो समुच्चे समुच्चे बोधक ठीक है समुच्चे का मतला हो गया हूँ जैसे इसकी परिवासा डीक हो यह होगी मैंने बोला दो शब्द, दो बाक्यांस, बाक्यांस का मतलब क्या हो गया, मैंने लिखा मैं घर जा रहा हूँ, ठीक है, दूसरे एक सिंटेंस लिख दिया, राम घर जा रहा है, तो अगर दोनों के जोड़ के लिखे हो तो क्या लिख दोगे, मैं और राम घर जा रहे हैं, मतल कि वह गया दो बावक्राइब को जो चोड़ रहा है ठीक है तो क्या हो जाएगा फिर वह समुच्चे वो दग ऐसे ही नहीं को बाक्यांसिंभी बोल दें ठीक है। आपको लगेगा इसके बाद क्या होगा तो पहले कोई चाहिए यह वाक्यान्स होते हैं मतलब बाक्यान के जोड़ने का काम करते हैं तो सब्सक्राइब करें ऑफिर शुड़ वर्ड को गृद्स यह समूच्य वहादा कहलें ऐसी इंग्लिश मिनकों से और बर्ड और गृुप्स और वर्ड घ्यूयं का मतलब क्या होता जोड़ना जौईंट वर्ड या फिर clause, clause का मतलब बाक्यांस और या फिर sentence मतलब बाक्ये, सही है तो किसको join कर रहे हैं, मतलब जोडने के लिए किसको कह रहे हैं two words या two more, मतलब दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं, ऐसा रही है कि सिर्फ दो ही वाक्यों को जोड़ें, सही है ना अगर मैंने बोल दिया, मैं राम और शाम घर जा रहा है तो भई क्या हो गया, तीन sentence बनेंगे ना इसके अलग अलग, तो दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं, सही है ना, इस चीज का आपको ध्यान रखना है अब समझ लो, इसकी definition क्या होती है समझ लो, तक की definition अब आपको समझ मागी अच्छे से, देखो सबसे पहले लिखेंगे हैं, दो शब्दो वाक्यांसू या वाक्यो को को चोड़ने वाले सब्द क्या कहलाते हैं? समझ वोधक कहलाते हैं अगर इसकी definition से लिखोगा तो क्वाने बडिलते हैं इसकी definition verde आपंढा। ठ्प्रिछे से रवड्द से लिख वाइफ़ के लिखोगा ओर आटा ये लागी sneakingटा प्रणौन्याद। Set, join, to, or, or, word, clauses, or, yaa, phir, sentence. तो इसका मतलब भी क्या हुआ, जो सब्द, दो या, दो से आधिक सब्दों को, yaa, clauses, मतलब बाकियांसों को, yaa, phir, sentences, मतलब बाकियों को जोड़ने का काम करें, वो क्या होंगे, conjunction, ठीक है, तो अब इसके example समझ लो, इससे आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा, जैसे मैंने लिखा, यदि हराम चाहें, तो वहें परिक्षा में पास हो सकता है, तो देखो, अब दो sentence बनना है ना, मैंने लिखा, यदि हराम चाहें, तो, दूसरा sentence किया है, बहें परिक्षा में पास हो सकता है, ठीक है, दो को जोड़ने का काम कर रहा है, कौन एक, बस तो, ठीक है, अगर इसको इंगलिस में लिखोगे, तो क्या हो जाएगा, इसका इफ्राम, या इंग्रेज जी के दूसरे example ले लेंगा, जिसी कि आपको और अच्छे समझना आ जाएगा, अगर, यदि, वहें, पढ़ लेता, तो, तो क्या होता, फेल नहीं होता वो, अब यहां पर भी दो बाके हैं, बाक्यांस हो गए, मतलब यदि, वहें, पढ़ लेता, ठीक है, दूसरा क्या होगा, फेल नहीं होता वो, ठीक है, अगरा, सीता, तो स्कूल जाना चाहती है, परंतू, अनामिका, बना करती है, तो यहां पर क्या होगा, सीता तो स्कूल जाना चाहती है, एक बाक्या, दूसरा क्या होगा, परंतू, अनामिका, मना कर देती है, तो यहां पर भी क्या होगा, दोनों को कौन जो रड़ा है, एक शब्द, जो की क्या होगा है, समुच्चे वोदक, ठीक है, एक बाक्या और लेलो, राजा ने बहुत परिश्रम किया, किस लिए रहे पास हो गया, ठीक है, अब इसको क्या हो गया, इसको कौन जो रड़ा है, इसलिए, ठीक है, राजा ने बहुत परिश्रम किया, इसलिए क्या होगा, वो बाक्यांस जो रहे हैं, सिर्फ किसी एक सब्द से, तो वो सब्द क्या कहलाएगा, समुच्चे वोधक, ठीक है, अब देखो, इंग्लिस वाले बच्चों आप एक्जाम्बल देख लो जैसे कुछ बढ़त होते हैं जैसे मैंने बोला ना परंतु इसलिए और ठीक है तो यह सब क्या होते हैं यह आपके ज्यादा तर कंजेक्शन मतलब समुचे बोधक में ही यूज होते हैं जैसे अंग्रेजिम बोलते हैं ना हम बट सो मतलब इसलिए बट का मतलब क्या होता है परंतु या फिर लेकिन कुछ भी बोल सकते हो और सही है पॉर ठीक है येट तो यह मुश्टली क्या होते हैं कंजेक्शन में ही यूज होते हैं अब बागे ले ले दें आई हैव वन डॉग एंड कैट अगर मैं इसको अलग लग बोलू तो क्या बोलूगी आई है वन डॉग या फिर आई है वन कैट लेकिन मैंने जब उन दो बाग्यों को एक में करना होगा तो क्या कर देंगे हम एंड लगा दिंगे बस यहां एंड भी लिख लो यह क्या हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा एंड कंजक्शन ठीक है क्या कर रहा है दो सब्द इसने यहां पर तो सिर्फ दो सब्दी जोड़े ना लेकिन असलमों कि वो क्या है पूरे दो बाक्य हैं सही है अच्छा लिए अलेलो रमन ऐख लाइंड अन्दाट्री अच्छे वेण ही वाज किड रमन क्या करता था पेड़ों पर चाड़ जाता था क्या जब वह बच्चा था देख तो होगे वैब अच्छा था और दूसरे सिंटेंस क्या होगे रमन पेड़ों पर चड़ जाता था on the tree देखो अब यहां क्या हो रहा है कौन जोड़ा है तोने बाक्यों को when तो यह क्या हो जाएगा आपका conjunction ठीक है अच्छा अब अगला एक और सिंटेंस देलो you can lie, live here until my friend come until का मतलब होता जब तक आप यहां रह सकते हो जब तक मेरा मित्र आ जाये जब तक मेरा मित्र नहीं आ जाता तक क्या हो सकता है आप यहां रह सकते हो अन्टेल तो जोड़ कान रहा है एक दो गया I you can lie here दूसरा के अओ गया my friend come तो दो बाकियों को कौन जोड़ा है? UNTIL UNTIL का मतलब हो किया जब तक तो यह क्या हो जाएगा? CONJUNCTION ठीक है? अच्छा Mike can speak both English and Hindi अब यहाँ पर क्या हो रहा है? END अब इसको अगर बोलें तो क्या होगा? Mike क्या बोल सकता है? English भी बोल सकता है और Hindi भी बोल सकता है Mike किसी का नाम है याँ ठीक है? Mike भोल नहीं है जिसमें मैं भोल रही हूँ आप से तो हिंदी में बोल सकता है और इंग्लेस में बोल सकता है लेकिन यह आपर अगर हमने इन को यह इसी भात कहना हो तो क्या लिकिन mere me speak both English and Hindi बस लग गया और ढोनों को क्या हो गया जोड दिया इसने तो यह क्या होगा conjunction ठीक है यह आपका conjunction था यह भी समुच्छ बोदक समभत हुआ अगला एक्जांपल अगला चो टाइप है उस पर चलते हैं अब क्या बचाए रिस में आदी बोदक विसमे आदी मतलब विसमे आदी और बोदक तीन सब्दों से मिलकर बना है ये विसमे का मतलब होता है सोच में पढ़ जाना खुशी शे, गम से या कैसे भी विसमे आदी बोदक की सबसे अच्छी भैचान एक होती है पहले लिख लेते हैं हम फरिवासा भैचान तो आपको पता लगी जाएगी एक्जामपल में विसमे आदी बोदक जिसको बोलते हैं हम इंटर जैक्षिन ठीक है तो विसमे आदी बोदक क्या होते हैं जो हमारे मन के भाव होते हैं अगर हमें बहुत खुशी होती है जैसे मान लो तुम अपनी क्लास में फर्स्ट क्लास से पास होगा तो मैं प्राइज मिलेगा तो क्या होगा अरे वाँ मैं तो अपनी क्लास में क्या होगा फर्स्ट क्लास से पास होगा अरे वाँ तो एक अंदर से क्या हुआ उत्साहा निकला ऐसे ही अगर मान लो तुमारे घर में चोरी हो गई तो यह क्या हुआ आपको क्या हो गया आपका लॉस हो गया आपके मन का भाव इतुई है ठीक है अब अगर मान लो आपने जंगल में सेर देख लिए तो क्या हो हो कितना बड़ा सेर है, तो यह क्या होगा, आपके मन कार डर है, तो वह भी एक भाव है, इनको लौप प्रकर्ट करते हैं, आस चर्रे, अगर मानलो आपने कोई चीज पहली बार देख ली जैसे मानलो पड़ो सो में एक लड़का है को लगातार, फ्रेह पास सुझाए तो क्या होगा यह आज चर रही तो होगा तो यह यह किया यह record के बार वहा को बताते हैं जो शब्द वो क्या होते हैं विशमेदी वो तक कहलाते हैं तो इसकी सबसे बड़ी खाशियत यह होती है कि जिनने के साथ आपना हो अपनी हिंदी की किताब में ठीक है तो अब देखो इसकी डेमिशने से लिख लो जो सब्द जो सब्द मन के हर्स मतलब खुशी किरना मतलब नफरत आश्चर्य प्रशन सा मतलब तारीफ करना आदी और लगा दो क्योंकि मन में एक भाव नहीं आता है मन में तो बहुत सारे भाव आते हैं आदी भावो को प्रकट करें तो वो क्या कहला आएंगे पिश्मयादी बोधक पिश्मयादी बोधक पिश्मयादी बोधक सब्द कहलाते हैं तो यह होती है इनकी परिभासा और इनको किस चैनले से प्रकट करते हैं इस वाले चैनले से सही है अब इसको अगर इंगलिस में लिखोगे तो लिखोगे आरे इस अब्यादा अब्रेक्ण पिश्मयादी इस इस आवरड इछ इज use to express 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 मतला प्रकट करना sudden feeling of joy sorrow तो किसको एक्सप्रेस करते हैं? जो फीलिंग होती है, फीलिंग आप ज्वाइ, सोरो, एंड बर्डंडर एंड और लगा लो है, एंड वेंड वेंडर बंडर मतलब आश्चर है, ठीक है, तो यह क्या हो जाएगा आपका, अब इसके एक्जामपल समझ लो, क्या क्या हो सकते हैं, एक्जामपल कुस नहीं, अगर आप इस वाले को पोर्शन को गलत कर गया है, मतलब जो बच्चा कर बिसम्यादी वो तक को गलत कर गया है, तो समझ सारा पोर्शन कर गलत करके आएगा, क्योंकि इससे सरल कोई डैफिनेशन है नहीं, और ना इससे सरल अगर एक्जामपल आगया, तो आपका एक दो नमबर फ्री का है, वुल्गल वह 1.25, ठीक है, तो इसके एक्जामपल लिए लिए मैंने आपको बात बताई तना, साइन तुमने तो कमाल कर दिया, रही है, साइन लगा हुआ है, शाबाज लिखा हुआ है, अपने मन के भाव तो ही पिरकट कर रहे है, मतलब खुशी हो रही है ठीक है, अच्छा, अरे, आप आ गए, बतलब जिसके ना आने की उम्मीद हो और वो आजा तो क्या कहोगे, अरे, आप आगए, या विर बहुत देर से इंतिजार कर रहे हो, तो क्या कहोगे, अरे, आप आगए, आश्चर रहे हो जाना, ठीक है, तो यह होगे, आपका वंडर, दूसरा, मैंने लिख दिया, ठीक है, यहां पर कहला हुआ है, चिन, और तो क्या हो जाएगा, बिसमे आदिवोतक, अब मैंने बोला, वाह, कितना सुंदर दरस्य है, तो आश्चरीत हो रहा है, मन को और आनंद मिला है, तो यह हो जाएगा, बिसमे आदिवोतक, अगला, खाय, बेचारे के, सारे पैसे चोरी हो गए, मतलब दुख हो रहा है, उसके सारे पैसे चोरी हो गए, तो यह क्या हो गया, दुख का भाव प्रकट हो रहा है, सौरो हो रहा है, तो यह भी क्या हो जाएगा, विसमे आदिवोतक, मतलब मन कोई भाव हो, और इस चिन के साथ अगर प्रकट किया ज आपको पैसे पड़ाओंगी ना तो सारे एक एक करके पता कर लूंगी आपने कितना बढ़ा है इसलिए चीजों को साथ साथ रिवाइस करते हुए चलना मतलब मैं पास हो गया बहुत खुजी की बात है तो यह हुड रहे है इस तरह के सब्दे यूज होते हैं ऐसे ही अगर दुख प्रक्रक्र करना तो यह होता है अलास अलास I am undone मतलब मेरा कार है पूर नहीं हो पाया दुख की बात होगी न यह तो यह क्या होगा अलास इससे प्रकट करेंगे मैंने लिखा ओ यू आर है अचानक किसी को देख लोगे तो क्या होगे ओ यू आर है मतलब आप आश्चरे में पढ़ गए मतलब वंडर तो यह क्या हो जाएगा क्या हो जाएगा इंग्लिस में इंटरेक्शन में के लिए यूज होगा वाटा लवली मतलब यहां यहुड़ा लगा है और अगर अगर लाश्ट में लगा होगा और अगर मन के किसी भाव को परकट करना हो कोई भी फीलिंग आ रही होगी आपके मन की तो वह क्या हो जाएगा विस्मयादी वोदक होगा मतलब इंटर्जेक्शन ध्यान से देखना जा रहा तो आपका अब वाला पार्ट था मतलब जो बाकी के पार्ट से प्री पोजीशन कंजेक्शन और इंटर्जेक्शन यह क्या हो गया हैं इनको अच्छे से रिवाइज कर लो क्योंकि मैं जब आपको पैसे पढ़ाऊंगी तो सारे आपको यहीं से उठा के दोंगी भलाई बाग क्या अलग हो सकता है लेकिन प्रकार आपसे यहीं से पूछूंगी और मैं आपसे प्रकार के भी कोश्चन पूछूंगी भलाई आपके एक्जाम में चाहें अगर पूछ लेगा तो भई आप मना थोड़ी कर दोगे कि आपने सब्सक्राइब नहीं दिया था संग्या का मतला वहां कि पूरी संग्या पूछ सकता है कहीं से भी ठीक है तो आप इस चीज को डिनाई नहीं कर सकते हो कि नहीं संग्या के टाइप आगा और मैंने आपको पढ़ाए भी है तो इसलिए अच्छे से चीजों को कभर करते हैं च